नमस्कार मेरे प्यारे सभी साथियों को, मेरा नाम पुष्पेंद्र चौधरी, स्वागत है आप सभी का अपने परिवार rankers gurukul यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हैं मेरे प्यारे सभी बच्चों, आज आपके लिए बहुत खास दिन है और आज मैं आपसे एक वादा भी करना चाहता हूं मेरे प्यारे बच्चों कि आज की क्लास इतिहास में ऐसी क्लास होने वाली है कि आज की ये जो सीरीज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं आप सभी प्यारे बच्चों के प्यार से और आशीर्वाद से, 21 दिन 21 मैराथन और साइंस का बेड़ा पार, हर एग्जाम के लिए रेलवे के 25 क्वेश्चंस की तैयारी, सटीक तैयारी, 25 सवाल का वादा है, 25 सवाल की जिम्मेदारी मैं लेता हूं और अगर मैंने आपकी जिम्मेदारी पूरी ले ली है तो आप लोगों को पता होगा कि हर जिम्मेदारी को बखूबी से निभाने का काम मैंने किया है, चाहे वो यूपी पुलिस का एग्जाम हो, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो। मेरे प्यारे बच्चों, 21 दिन 21 मैराथन आपकी ये क्लास, ये आपकी सीरीज ऐसी साबित होने वाली है कि जब भी कोई बच्चा आज के बाद रेलवे की तैयारी करेगा, 25 नंबर की साइंस यहीं से आएगी और अगर ये ना हुआ तो ये मेरे लिए खुद के लिए बहुत बड़ी बात हो जाएगी कि अगर यहां से सवाल नहीं आए। मैं वादा करता हूं अपने हर बच्चे से कि ये सवाल आप लोगों को बिल्कुल उसी लैंग्वेज में देखने को मिलेंगे जैसे मैं आपको करवाऊंगा। ये सवाल आपको वैसे ही देखने को मिलेंगे, ये कॉन्सेप्ट, ये न्यूमेरिकल, ये असिस्टेंस लोको पायलट के लिए, आरपीएफ के लिए, ग्रुप डी, एनटीपीसी सभी एग्जाम के लिए मैं टारगेट करते हुए लेकर आया हूं आपके लिए 21 दिन 21 मैराथन और बेड़ा पार होगा साइंस का। इसके अंदर रेलवे भर्ती 2024 में नौकरी लेकर ही रहेंगे सरकारी नौकरी। अब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं आज की इस क्लास को, आप लोग बिल्कुल तैयार हो जाओ। और अगर अभी तक आप लोगों ने ये स्क्रीनशॉट नहीं लिया है क्या कि मैं आपको क्या करवाने वाला हूं, प्यारे बच्चों मैं आपको क्या करवाने वाला हूं, अगर आपने अभी तक स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो ले लो। क्यों? क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग मैं आपको पढ़ाऊंगा मेरे प्यारे बच्चों। ये आपका सिलेबस है, इसका स्क्रीनशॉट हर बच्चे को लेना ही लेना है। क्यों? क्योंकि आज जो टॉपिक मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं ये है आपका आज का टॉपिक। बच्चों कौन सा टॉपिक है लिख लो, आज का टॉपिक ये होगा और इससे हर टॉपिक से मात्र 30 क्वेश्चन, हर टॉपिक से मात्र 30 क्वेश्चन, 10 दिन में पूरी फिजिक्स खत्म, 10 दिन में पूरी केमिस्ट्री खत्म, धुआं मचा देंगे सर। इस बार सिलेक्शन तुम्हारा होगा। rankers gurukul परिवार की तरफ से यह वादा कर रहा हूं मैं पूरी की तरफ से। साइंस अगर आएगी ना तो मेरी क्लास से आएगी, अदरवाइज आप लोग देख लेना पेपर के बाद आप लोग बताना क्या हुआ। सर आज मैं जो टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं वो क्या होगा भाई, पढ़ाने नहीं पेपर में छपवाने वाले सवाल करवाने जा रहा हूं। इन 30 सवाल के अलावा ये चैप्टर पूछ ही नहीं सकता पेपर आपसे। पहला टॉपिक आज खत्म। कल की क्लास क्या होगी भाई, कल की क्लास डे 2 होगी। ये 10 दिन में फिजिक्स पूरा खत्म, 10 दिन में फिजिक्स पूरा खत्म। ये रहा, लिख लो, चैप्टर के नाम लिख लो। PDF rankers Gurukul official Telegram पर मिलेगी। और उसके बाद ये 10 दिन के अंदर 11वें दिन के बाद स्टार्ट हो जाएगा केमिस्ट्री, और 11वें दिन से 21 दिन तक लगातार क्या चलेगा, केमिस्ट्री की क्लास चलेगी। मेरे प्यारे बच्चों ये क्लास आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, हर एग्जाम के लिए आप इसको पढ़ सकते हो। ये 21 दिन जिंदगी बदल देगी। ये 21 दिन कमर कस लो कि हर रोज 10 बजे का टाइमिंग है, 10 बजे आपको पढ़ना ही पड़ेगा। अगर सिलेक्शन लेना है साइंस के बिना रेलवे में सिलेक्शन कभी नहीं होता, ये आप लोग याद रखना मेरी बात को, ठीक है। आज की डेली वन आवर क्लास चलेगी आपकी 10 से 11 बजे तक। और मेरे प्यारे बच्चों, क्लास नोट्स आपको rankers Gurukul official Telegram channel पर मिलेगा। मेरे प्यारे बच्चों, डाउट ग्रुप भी मैं लूंगा, अपडेटेड कंटेंट सवाल पेपर में छपने वाले होंगे। आज का क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, लीजिएगा। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर, और मैं वादा करता हूं आपसे ये सवाल छपेंगे, छपेंगे और छपेंगे। बार बार कह रहा हूं बेटा, बार बार कहने का मतलब यह है कि सर श्योरिटी है, मुझे अपने कंटेंट पर भरोसा है, मुझे अपनी मेहनत पर भरोसा है बेटा। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर, चैप्टर कौन सा है आज? Sound and wave, ध्वनि और तरंगे। स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और मैं आपको डलवा भी दूंगा ये पूरा सिलेबस आपकी ये टेलीग्राम चैनल पर। आप लोग बताइए पहले सवाल का सही जवाब क्या होगा, क्वेश्चन नंबर वन। और सुनो, सवाल आएंगे मतलब आएंगे। पहला सवाल, निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि यात्रा नहीं कर सकती? In which of the following sound can not travel. सही आंसर हमारा होगा, देखो सॉलिड में सबसे तेज चलती है साउंड, लिक्विड में उससे कम, गैस में उससे कम। सही जवाब जो होगा वैक्यूम। वैक्यूम को निर्वात के नाम से भी बच्चे जानते हैं। निर्वात के अंदर ध्वनि गति नहीं कर सकती, क्योंकि ध्वनि को हमेशा एक माध्यम की जरूरत पड़ती है, मीडियम की जरूरत पड़ती है। ये क्लास आपकी बाइलिंगुअल होगी, इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में आपकी ये क्लास चलेगी बच्चे। आपको याद रखना सबसे ज्यादा एक सवाल और याद रखना, देखो साइड बाय साइड में जो क्वेश्चन करवा रहा हूं ना, साइड में जो लिखूंगा वो बहुत महत्वपूर्ण है मेरे प्यारे बच्चों, याद रखना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर मैं बोलूं कि ध्वनि का चाल सबसे ज्यादा कहां पर होगा, सॉलिड में होगा, ठोस। फिर कहां पर होगा, लिक्विड में होगा, द्रव में होगा, और फिर कहां पर होगा बच्चों, गैस के अंदर होगा। मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ये सवाल आपको याद रखना है कि चाल जो होगी सबसे ज्यादा कहां पर होगी, ध्वनि की चाल वो ठोस के अंदर होगी, फिर किसके अंदर होगी, द्रव के अंदर, और सबसे कम किसके अंदर होगी, गैस। लेकिन पूछे निर्वात के अंदर चाल क्या होगी, तो आंसर जीरो आएगा, क्योंकि निर्वात के अंदर ध्वनि गमन नहीं कर सकती, गति नहीं कर सकती। निर्वात का मतलब कोई माध्यम नहीं, इवन not air, हवा भी नहीं होता है वैक्यूम का मतलब। सही जवाब डी था। आप लोग सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वैक्यूम का मतलब समझ गए होंगे सर, वैक्यूम का मतलब क्या होता है, नो एयर, कुछ भी नहीं, नो मीडियम, कोई माध्यम नहीं।
माध्यम है ही नहीं, ऐसी कंडीशन को बेटा वैक्यूम कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर आ गया, बताइएगा क्वेश्चन टू का सही जवाब क्या होगा। एक बार मैं आपके लिए पढ़ता हूं सवाल को। What do we call the distance between two consecutive compression of a sound wave? ध्वनि तरंग के दो क्रमागत संपीड़नों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? सवाल बहुत महत्वपूर्ण है मेरे प्यारे बच्चों। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपने अगर ये 21 दिन ये क्वेश्चन पढ़ लिए तो थ्योरी पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। भरोसा करो मुझ पर, अगर भरोसा कर सकते हो तो करो, अगर नहीं कर सकते तो पेपर के बाद आपको करना पड़ेगा। थ्योरी पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। 21 दिन में वो सब चीजें दे दूंगा आपको कि कभी भी जरूरत पड़ने वाली नहीं है मेरे प्यारे बच्चों। बस आप लोग सेशन को जितना हो सके भाई मेरे लिए लाइक और शेयर तो बनता है भाई, सेशन को शेयर करो और लाइक जिसने अभी तक नहीं किया है तो लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना जिससे कल की वीडियो आप तक आ जाए। बताओ ध्वनि तरंग के दो क्रमागत संपीड़न, बेटा सही आंसर जो होगा वो वेवलेंथ होगा, बिल्कुल सही जवाब है। जिन बच्चों ने बी दिया है ना वो गलत है बेटा। कैसे है देखो मैं बताता हूं। जब भी मेरी आवाज आप तक आ रही है या जब भी मेरी आवाज ये जो सामने मेरे बच्चे बैठे हुए हैं इन तक मेरी आवाज जब आएगी तो बेटा देखो एक बार बनता है कंप्रेशन, एक बार रेयरफ्रैक्शन, एक बार कंप्रेशन, एक बार रेयरफ्रैक्शन। कंप्रेशन का मतलब सी से लिखा है, आर का देखो कंप्रेशन को कहते हैं संपीड़न और बेटा आर को कहते हैं विरलन, रेयरफ्रैक्शन। आर को क्या कहते हैं? विरलन। हिंदी में क्या कहते हैं बेटा आर को? रेयरफ्रैक्शन और विरलन कहा जाता है मेरे प्यारे बच्चों। कंप्रेशन को क्या कहते हैं? संपीड़न कहते हैं। तो जब भी आवाज बेटा जाती है ना, मेरी आवाज इन बच्चों तक जा रही है जो मेरे सामने बैठे, तो ये जाती है एक बार बेटा संपीड़न, संपीड़न, एक बार विरलन। क्या होता है बेटा? एक बार कंप्रेशन, एक बार विरलन। तो इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होता है सी से सी तक या अगले वाले सी तक, इसे बेटा वेवलेंथ कहते हैं और लैम्बडा इसको दर्शाते हैं। किससे दर्शाते हैं बोलो बेटा? लैम्बडा से दर्शाते हैं इसको। ये चिन्ह जो है ना ये लैम्बडा होता है। बटे याद रखना लास्ट तक रुके रहना, तीस सवाल है मात्र, क्वेश्चन कितने? तीस, और हर रोज तीस सवाल करवाऊंगा। इक्कीस दिन में पूरा साइंस खत्म, फिजिक्स खत्म, केमिस्ट्री खत्म, कंप्लीट। याद रखना इस बात को, रोज समय होगा दस बजे। याद रखना सही आंसर क्या होगा? वेवलेंथ होगा। गुरुजी एक बात और याद रखना, वेवलेंथ का कभी-कभी, या इसे तरंग दैर्ध्य भी कहते हैं बेटा हिंदी में, तरंग दैर्ध्य इसको कहते हैं। इसका कभी-कभी आपको मात्रक पूछ लेता है, यूनिट पूछ लेता है। कई बार रेलवे में यह पूछा गया है। यूनिट जो होगा वो मीटर होता है बेटा, दस मीटर, पांच मीटर, ये आपका सही आंसर होगा कि भैया सी से सी तक दस मीटर है, दस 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 मीटर की दूरी पर आपके होंगे। तो वेवलेंथ का जो यूनिट होगा वो क्या होगा? मीटर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन, मैं आपसे फिर वादा करता हूं, अगर आप लोग सोच रहे हो कि सर थ्योरी पढ़ाओगे, बेटा पेपर आने दो मैं आपको थ्योरी भी पढ़ाऊंगा। ये तो ऐसी डोज मैं आपको दे रहा हूं इक्कीस दिन कि थ्योरी अगर नहीं भी पढ़े ना सर, सवाल मेरी क्लास से ही आएगा, ये आप लिख लीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन, ध्वनि तरंग की आवृत्ति और पिच के बीच में क्या अंतर है? बेटा बताओ, सवाल को ईमानदारी से पढ़ेंगे। मैं आपके लिए इजी क्वेश्चन नहीं लेके आया, मैं आपके लिए वो सवाल लेके आया हूं जो आपको हो सकता है इजी लगे, हो सकता है हार्ड लगे, लेकिन पेपर में तो आएंगे ही आएंगे। क्लियर? बताओ बेटा, जल्दी से बताओ क्वेश्चन तीन का आंसर क्या होगा? ध्वनि तरंग की आवृत्ति और पिच में क्या संबंध है? बेटा याद रखना, पिच का मतलब है कि देखो जितना ज्यादा, पिच का मतलब होता है बेटा जितना ज्यादा आपका पिच होगा और आवृत्ति क्या होगा, उतना ही ज्यादा क्या होगा, ज्यादा होगा। तेज बोलोगे, पिच का मतलब याद रखना lower the frequency higher the pitch, गलत, higher the frequency higher the pitch, this is the correct answer. जितनी अधिक आवृत्ति उतनी अधिक पिच होगी, A is the right answer. बेटा याद रखना आवृत्ति जो है ना, आवृत्ति पिच डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, अनुक्रमानुपाती। जितना किसी का पिच ज्यादा होगा, पिच का मतलब होता है तारत्व, पिच को हिंदी में जो कहते हैं ना तारत्व, जितना ज्यादा किसी का पिच होगा उतना फ्रीक्वेंसी भी ज्यादा होगा, आवृत्ति। लिख लो अपने दिमाग के अंदर, याद रखना मेरे प्यारे बच्चों, एम्पलीट्यूड जो होता है, एम्पलीट्यूड का मतलब होता है आयाम। आयाम किसे कहते हैं बेटा? एम्पलीट्यूड डिपेंड करता है, दो सवाल बता रहा हूं यहां से, एक ये हो गया, और पिच तो डिपेंड करती है फ्रीक्वेंसी के ऊपर, लेकिन एम्पलीट्यूड डिपेंड करता है इंटेंसिटी के ऊपर। किस पे करता है बेटा? तीव्रता के ऊपर निर्भर करता है। दो क्वेश्चन लिख लो, एक ये सवाल आएगा और ये ना आया तो ये जरूर आएगा, लिख के दे रहा हूं, जाओ आप लोग। क्या बेटा कि या तो ये सवाल आएगा कि तारत्व किस पे निर्भर करता है, आवृत्ति, पिच किस पे डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी, या सवाल आएगा इंटेंसिटी किस पे डिपेंड करता है, एम्पलीट्यूड पे। बेटा पता है जब कोई ध्वनि तरंग जाती है ना इस तरीके से, तो ये जो हाइट होती है, ऊंचाई, ये वाली हाइट, इसे ना आयाम कहते हैं। ये जो ऊंचाई होती है ना बेटा, ये हाइट, जितना कोई ध्वनि तरंग जा रही है तो ये जो ऊंचाई होती है इसे बेटा एम्पलीट्यूड कहते हैं। और तीव्रता, तीव्रता का मतलब जितनी तेज मैं बोलूंगा उतना ज्यादा ये हाइट होगा, जितना स्लो बोलूंगा तो ये नीचे नीचे जाएगी, ऐसे हाइट कम हो जाएगा। समझ पा रहे हो आप मेरी प्यारी बच्चे? तो एम्पलीट्यूड हाइट जो है वो तीव्रता पे डिपेंड करता है, तेज बोलूंगा ऊपर तक जाएगी, धीमे बोलूंगा तो नीचे नीचे जाएगी। क्लियर है? और तारत्व डिपेंड करता है आवृत्ति। बेटा सवाल तो यहीं से आएंगे। क्लियर? अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर, बताइए क्वेश्चन फोर का आंसर क्या आएगा? बताओ बेटा क्वेश्चन नंबर फोर। और भाई जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है सेशन को लाइक शेयर करते रहिए बेटा। हिंदी में भी बेटा लिखा हुआ है, हर चीज को हिंदी में लिखा हुआ है, ऐसी एक भी चीज नहीं है जिसको हिंदी में मैंने नहीं लिखा हुआ। बताओ क्वेश्चन फोर का सही जवाब क्या आएगा? निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि तरंग की गति का प्रतिनिधित्व करता है? यानी गति जो होती है ना बेटा, गति, स्पीड कह लो उसको, चाल कह लो या गति कह लो, चाल कह लो या गति कह लो, इसको ना बेटा वी से दर्शाते हैं। तो वी जो होगा वो किसके बराबर होगा ये बताओ। देखो वेवलेंथ को कहते हैं तरंग दैर्ध्य। बच्चे ये ऑप्शन हिंदी में नहीं लिखा है तो मैं लिख देता हूं, तरंग दैर्ध्य गुणा आवृत्ति बटे दो। थर्ड फोर्थ ऑप्शन ये कह रहा है, क्या ये सही है? अगला ऑप्शन क्या कह रहा है बेटा? अगला ऑप्शन कह रहा है दो गुणा दो गुणा तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य, ये बेटा हिंदी में नहीं लिख पाया है टाइपिस्ट, कोई बात नहीं, गुणा आवृत्ति। दूसरा ऑप्शन ये कह रहा है, बताओ बेटा v बराबर क्या फॉर्मूला होता था, याद है? V बराबर एक सूत्र होता था लैम्बडा गुणा म्यू। बेटा ये सूत्र किस किस को याद है, किस किस को याद है? वेवलेंथ क्या होता है? तरंग दैर्ध्य। और पहला ऑप्शन मुझे क्या लग रहा है बेटा, आप लोगों ने सही जवाब दिया, पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा भाई? बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि पहले ऑप्शन में ही देखो दिख रहा होगा आप लोगों को, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। पीडीएफ मिलेगा rankers Gurukul official Telegram channel पर आपको पीडीएफ मिलेगा बेटा, लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल की, ठीक है। तो याद रखना, देखो ये जो लैम्बडा होता है ना, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं तरंग दैर्ध्य, वेवलेंथ। चाल बराबर ये सूत्र लिख लो, इससे न्यूमेरिकल भी आएगा आज के क्वेश्चन के अंदर, इससे न्यूमेरिकल भी आएगा बेटा। वेवलेंथ को हिंदी में क्या कहते हैं? तरंग दैर्ध्य कहते हैं, तरंग दैर्ध्य गुणा, इसको क्या कहते हैं बेटा? आवृत्ति कहते हैं। तो ये सूत्र याद रख लो, क्या याद रखना है बेटा? चाल बराबर, चाल बराबर क्या सूत्र याद रखना है? तरंग दैर्ध्य गुणा आवृत्ति। ये फॉर्मूला लिख लो और याद कर लो बेटा। हाँ हिंदी में लिखा आएगा, बिल्कुल लिखा आएगा बेटा हिंदी में, बस ये गलती हो गई इस क्वेश्चन के अंदर कि आपको हिंदी में नहीं दिखा, मैंने दिखा दिया ना। पहला ऑप्शन सही होगा बेटा, चाल जो होती है वो किसके बराबर होती है? तरंग दैर्ध्य गुणा आवृत्ति, यानी वेवलेंथ इंटू फ्रीक्वेंसी के बराबर होती है। क्लियर है? ऑप्शन हिंदी में ही मिलेगा बेटा, मैं तो हिंदी को ही ज्यादा प्रीफरेंस देता हूं इंग्लिश से, मैं खुद यूपी बोर्ड हिंदी माध्यम से पढ़ा हुआ स्टूडेंट था। क्लियर है? तो आप उसकी घबराहट मत करो, हिंदी में ही मिलेगा और इंग्लिश में भी मिलेगा। थ्योरी तब करवाया जाएगा जब पेपर नजदीक आ जाएगा, और अगर नहीं भी करवाया जाए ना तो कह देना कि Pushpendra Sir की 21 दिन 21 मैराथन देख के चले जाना, रेलवे के 25 सवाल अगर यहां से ना आ जाए तो। क्लियर बेटा? पांचवा सवाल बताओ मुझे, क्वेश्चन नंबर 5 बताओ बेटा। इंक्रीज का मतलब क्या होता है? बढ़ना, और डिक्रीज का मतलब क्या होता है? घटना। और मे और मे नॉट का मतलब यानी बढ़ भी सकता है, बढ़ भी सकता है या घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है या घट भी सकता है, घट भी सकता है। तो बताओ कौन सा ऑप्शन सही होगा? आपको सवाल छपेगा पेपर के अंदर बेटा, याद रखना, हर एग्जाम यहीं से क्लियर होगा, ये बात याद रखना। तापमान में वृद्धि का ध्वनि की गति पर क्या फर्क पड़ता है? अगर मैं टेम्परेचर को बढ़ा दूं, टेम्परेचर को, तो साउंड की जो स्पीड है, ध्वनि की जो स्पीड है, गति, चाल, ये क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, या हो सकता है बढ़े घटे, क्या होगा? ए होगा सही, बी होगा या सी? बेटा याद, या नो इफेक्ट का मतलब कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बताओ क्या होगा सही आंसर? तो करेक्ट आंसर जो होगा वो बेटा ए होगा। अगर आपने टेम्परेचर को बढ़ा दिया, मान लीजिए मैं बोल रहा हूं और ये जो वातावरण है इसका टेम्परेचर अगर बढ़ गया, तापमान अगर बढ़ गया, याद रखना साउंड की स्पीड भी बढ़ जाएगी। Increase is the right answer बेटा। अगर तापमान घटा दिया तो साउंड की जो स्पीड है ये भी घटेगी। टेम्परेचर पर अनुक्रमानुपाती होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, एक बढ़ेगा दूसरा भी बढ़ेगा। और याद रखना अगर मैं पूछूं एयर के अंदर, हवा के अंदर बेटा चाल जो होती है स्पीड, हवा के अंदर चाल जो होती है बेटा किसकी, ध्वनि की चाल जो होती है जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान पर 332 मीटर पर सेकंड होती है। ये आप लोग लिख लो। आपको अब देखो दिखाना चाहता हूं कि कैसे तापमान बढ़ने पर चाल बढ़ेगा। देखो जीरो डिग्री सेल्सियस पर कितना है बेटा, 332। अगर मैं टेम्परेचर को बढ़ा देता हूं 20 डिग्री, 20 डिग्री तापमान बढ़ा दिया तो चाल बढ़कर के हो जाती है 332 से बढ़कर कितनी हो जाती है, 343 मीटर पर सेकंड हो जाती है। देखा आपने, देखा कैसे तापमान को बढ़ाने पर चाल भी बढ़ गया। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि 40 डिग्री पे बता, 50 डिग्री पे बता, 60 डिग्री पे बता, तो कैसे निकालोगे? किसी भी तापमान पर कैसे निकालोगे चाल? तो बेटा ये सूत्र याद रख लो, ये फॉर्मूला याद रख लो, जीरो दशमलव छह एक गुणा टी प्लस तीन सौ बत्तीस, ये फॉर्मूला लिख लो। अगर आपको किसी भी तापमान पर ध्वनि का, साउंड का चाल निकालना है, स्पीड किसी भी तापमान पर, तो टी की जगह रख देना। जैसे जीरो रखेंगे तो क्या आएगा, 332, 40 रखना है तो 40 रख के निकाल दो, 50 रखना है तो 50 रख दो। ये आपके लिए एक सूत्र है, ये आपके लिए एक फॉर्मूला है। किसी भी तापमान पर क्या निकालने का बेटा, स्पीड निकालने का, चाल निकालने का एक सूत्र है मेरे प्यारे बच्चों। आप लोग इस चीज को लिख लो और याद कर लो। चलें अब, अब आगे चलते हैं, इससे आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 6, बताइए क्वेश्चन 6 का आंसर क्या आएगा? वायु में ध्वनि की क्या गति होती है? बताओ बेटा। बेटा थ्योरी भी करवाया जाएगा लक्ष्मी जी, आप लोग 21 दिन पर ध्यान ले लो। मैं कसम से कहता हूं कि आप लोगों का एक भी सवाल मैं दिन रात मेहनत करूंगा आपके लिए, बट कभी भी सवाल बाहर नहीं आ सकता। ये चैलेंज है आपके पेपर को बेटा, और एक, एक तजुर्बे के साथ, एक एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको बोल रहा हूं ये बात, कोई घमंड के साथ नहीं, एक एक्सपीरियंस अपना जितना भी ताकत लगा सकता हूं ना कंटेंट के अंदर, उतनी ताकत मैं लगा दूंगा। बस आप लोग मुझे मेरा साथ दो। 21 दिन 10 बजे रेगुलर आना है, मैं एक भी दिन छुट्टी बेटा नहीं करूंगा। क्लियर? बताओ वायु में ध्वनि की क्या गति होती है? आंसर क्या आएगा बेटा बताओ? 332 मीटर पर सेकंड। लेकिन अब जो बच्चे 332 देंगे ना उनका गलत हो जाएगा। पता है क्यों बेटा? ये तो 0 डिग्री सेल्सियस पर था बेटा। अभी मैंने तुम्हें बताया कि जो बच्चे सी ऑप्शन दे रहे हैं ना ये गलत बेटा, न्यूमेरिकल भी आ रहे हैं, रुक जाओ, तसल्ली करो, न्यूमेरिकल भी आएंगे, ठीक है। ये गलत हो गया। पता है क्या है बेटा? लगभग 343, ठीक है। इस ऑप्शन को थोड़ा ठीक कर लो बेटा, D is the right answer. आप लोग ना ऑप्शन थोड़ा ठीक कर लो, ये 4 का लग रहा होगा आपको, एक्चुअल में वो 3 बना हुआ है, लेकिन आपको 4 थोड़ा सा दिख रहा है बेटा वो, ठीक है। ये 3 बना हुआ है, 343। क्यों बेटा? क्योंकि जब वो एयर में पूछ रहा है ना, हवा में अगर वो पूछ रहा है तो बेटा याद रखना हवा में कोई जीरो पे थोड़ी पूछेगा, यानी कमरे के तापमान पे पूछेगा। रूम टेम्परेचर जानते हो कमरे का तापमान क्या होता है? 20 से 25 डिग्री के बीच में। तो आपको जब भी एयर पूछे, ये सवाल रेलवे एनटीपीसी के अंदर आ चुका है और सेम ऑप्शन थे जो मैंने आपके सामने बोर्ड पर लिखे, ये सेम ऑप्शन थे बेटा। एनटीपीसी के अंदर ये आया और सही क्या माना गया बेटा? 343 माना गया। क्योंकि जब भी वो एयर की बात कर रहा है ना तो वो 0 डिग्री की बात नहीं कर रहा बेटा, वो लगभग 20 की बात कर रहा है। वो कितने की बात कर रहा है? लगभग 20 से 25 की बात कर रहा है। तो आपको एनटीपीसी में सवाल आया बेटा तो क्या टिक करना था आपको? 343 टिक करना था। क्लियर है? अगर 0 डिग्री कहता तो क्या आता आंसर? 332। और मैंने आपको सूत्र बता दिया, इससे निकाल लेना किसी भी तापमान पर, किसी भी टेम्परेचर पर इससे निकाल लेना। तो हमारे कितने क्वेश्चन हो गए बेटा? 6। सातवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है बेटा, बताओ क्वेश्चन नंबर 7 आपकी स्क्रीन पर है। मानव के लिए ध्वनि की श्रव्य सीमा क्या है? ठीक है बेटा, डॉपलर भी आएगा आकाश जी, चिंता मत करो, आप लोग घबराओ मत बस पहले, ठीक है। बताओ क्या आएगा आंसर? मानव के लिए ध्वनि की श्रव्य सीमा क्या है? बताइए जल्दी से बताइए भाई, क्या आएगा आंसर? थोड़ी सी गर्मी ज्यादा है यहां पर, ठीक है। मानव के लिए ध्वनि की श्रव्य सीमा क्या है बताओ आंसर, ठीक है। तो आंसर जो बच्चा दे रहा है B is the right answer. 20 hertz से लेकर 20,000 हर्ट्ज जो होता है वो बेटा आपका ह्यूमन के लिए क्या होती है? आपका ह्यूमन के लिए ऑडिबल रेंज होती है। यानी हमारा कान कितनी आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकता है, इसे ऑडिबल कहते हैं बेटा। यानी कि ध्वनि जो होती है ना बेटा, ये तीन प्रकार की होती है। साउंड की अगर मैं बात करूं मेरे प्यारे बच्चों, ध्वनि तीन प्रकार की होती है। जल्दी से बताओ ध्वनि कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है, थ्री टाइप। पहला क्या आता है बेटा हमारा? पहला आता है ऑडिबल। पहला क्या आता है? ऑडिबल। ऑडिबल का मतलब क्या होता है? श्रव्य ध्वनि।
तो ये कितनी होती है? ये याद रखना श्रव्य होती है जो हम सुन पाए। कितनी होती है बेटा ये? कितनी आवृत्ति होती है? 20 हर्ट्ज से ज्यादा और किससे कम बेटा? 20,000 हर्ट्ज से कम, यानी इसके बीच में होगा ऑडिबल। ठीक है, ध्वनि के तीन प्रकार होते हैं मेरे प्यारे बच्चों। पहला क्या है जो हम सुन सकते हैं, ठीक है। दूसरा क्या आता है बेटा? दूसरा आता है एक इंफ्रासोनिक। दूसरा क्या आता है मेरे प्यारे बच्चों? इंफ्रासोनिक आता है, जिसे कहते हैं मेरे बाबू अवश्रव्य। क्या कहते हैं बोलो? अवश्रव्य। सुन लो बच्चों, फिजिक्स तो सबसे ज्यादा आती है आपके पेपर में, रेलवे में, क्लियर। दूसरे नंबर पे केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इस तरीके से आपके एग्जाम में आते हैं। जिसने नहीं पढ़ा ना पछतावा होगा मेरे प्यारे बच्चों। इंफ्रासोनिक को क्या कहते हैं? अवश्रव्य। बेटा इसकी आवृत्ति किससे कम होती है? 20 हर्ट्ज से कम। हर्ट्ज जो होता है ना, एच जेड जो मैं लिख रहा हूं हर्ट्ज, ये आवृत्ति का एक मात्रक होता है बेटा। क्या होता है? फ्रीक्वेंसी का यूनिट होता है। तो इसकी जो आवृत्ति होती है फ्रीक्वेंसी, वो किससे कम होती है? लेस देन 20 हर्ट्ज। और तीसरा जो आता है बेटा वो क्या होता है हमारा? अल्ट्रासोनिक। अल्ट्रासोनिक का मतलब क्या होता है? पराश्रव्य। इसकी आवृत्ति कौन बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में? जल्दी से छाप दो कमेंट बॉक्स में, कौन बताएगा जल्दी से बताओ बेटा। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि कल वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा बेटा, ठीक है। तो तीसरा कौन बताएगा? 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा, अगर 20,000 से ज्यादा है तो याद रखना उसको कहते हैं अल्ट्रासोनिक, पराश्रव्य बेटा उसको कहते हैं। याद रखेंगे, तीनों को रट्टा मार लो, तीनों में से एक सवाल जरूर आएगा। हम, हम इन तीनों में से सिर्फ एक को ही सुन पाते हैं, वो है ऑडिबल। इनको ना सुन पाते भैया, ना तो इनको सुन पाते इंफ्रासोनिक को, और ना ही बेटा अल्ट्रासोनिक को सुन पाते, यानी पिछली दो को नहीं सुन पाते, इसको ही हम सुन पाते हैं। चमगादड़ सुन लेती है इसको, बहुत सारे जीव जंतु हैं, हाथी सुन लेता है इसको, कबूतर सुन लेता है किसको? इंफ्रासोनिक को। ये आगे बातें हम करेंगे, ठीक है। अगला सवाल बेटा क्वेश्चन नंबर 10 बताओ, 8, क्वेश्चन नंबर 8 बताइए क्या आएगा, सही आंसर क्या होगा बेटा, ठीक है। बिल्कुल बताओ बेटा, बताओ मेरे प्यारे बच्चों क्या आएगा सही आंसर। बहुत बढ़िया भाई, हाँ चमगादड़ जो है वो पराश्रव्य ध्वनि को सुन सकती है बेटा। चमगादड़ है, व्हेल मछली है, ये आपका पराश्रव्य ध्वनि को सुन सकती है, ठीक है। बताइए क्या होगा मुख्य, जैसे आपका कुत्ता है, बिल्ली है, कुत्ता है डॉग, इसके एग्जाम्पल कौन है? डॉग हो गया, कैट हो गया, ठीक है, बैट हो गया, चमगादड़, ये इसके एग्जाम्पल। इसके एग्जाम्पल कौन है बेटा? कबूतर हो गया, अरे सुनाए गाना कबूतर वाला तुम लोगों ने, कबूतर हो गया, ठीक है, एलिफेंट हो गया, हाथी हो गया, तो ये इसके एग्जाम्पल हैं बेटा जो इसको सुन सकते हैं, हम नहीं सुन सकते इसको, ठीक है, हम इसको सुनते हैं बस, ऑडिबल को। अगला सवाल बताओ क्या आएगा, मुख्य शोक वे। बेटा देखो हिंदी में ना मिले ना ऑप्शन तो घबराना मत, आज थोड़ा सा गड़बड़ हो गया कि हिंदी में कोई कोई क्वेश्चन लिखा नहीं गया, मैं लिख के लाऊँगा। क्या? लो फ्रीक्वेंसी इंफ्रासोनिक यानी कम आवृत्ति वाली क्या होगा, कम आवृत्ति वाली, कम आवृत्ति वाली अवश्रव्य ध्वनि, कम आवृत्ति वाली अवश्रव्य, ये कह रहा है ज्यादा आवृत्ति, ये कह रहा है ज्यादा आवृत्ति वाली पराश्रव्य, ये कह रहा है किसके बीच में, 200 हर्ट्ज और 400 हर्ट्ज के बीच में, ये कह रहा है इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा सही जवाब? तो आंसर जो होगा वो क्या होगा बेटा, लो फ्रीक्वेंसी इंफ्रासोनिक। जब भी भूकंप आता है तो क्या आपको कोई आवाज सुनाई देती है? नहीं सर, भूकंप जब आता है तो चीजें हिलती ढुलती दिखती हैं, लेकिन सच बताएँ भूकंप जब आता है तो आवाज तो आती है, साउंड तो आती है, लेकिन कौन सी वाली आती है बेटा? इंफ्रासोनिक, यानी जो 20 हर्ट्ज से कम होती है, जो 20 हर्ट्ज से कम होती है, और आप इसको नहीं सुन सकते मेरे प्यारे बच्चों, इसीलिए आंसर क्या होगा? पहला वाला। याद रखना पहला आंसर बिल्कुल सही है आप लोगों ने जितने ने दिया है बेटा, ठीक है सर। थ्योरी क्लास बेटा होगा, चिंता मत करो, पहले 21 दिन मेरे साथ जी जान लगा दो, ठीक है। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है मेरे प्यारे बच्चों, बार बार कहूँगा ना तब भी कम पड़ेगा। अगला सवाल बताओ, ठीक है, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 9 बताइए बेटा, which of the following is sound wave are used in echocardiography, यानी कि बेटा इकोकार्डियोग्राफी पता है किससे संबंधित होता है? अगर किसी व्यक्ति को दिल की बीमारी होती है, हृदय, हृदय का मतलब क्या होता है? हार्ट, दिल की बीमारी अगर है तो उसको ठीक करने के लिए क्या करता है डॉक्टर? इकोकार्डियोग्राफी करता है। तो बताओ उसमें किसका प्रयोग किया जाता है? क्या पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है? क्या बेटा अवश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है? या फिर मेरे प्यारे बच्चों क्या इसके बीच, बिटवीन का मतलब क्या इसके बीच की तरंगों का प्रयोग किया जाता है, या इनमें से कोई नहीं? बताओ क्या होगा सही जवाब बेटा। जब दिल की, हृदय की कोई बीमारी हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए डॉक्टर जब इकोकार्डियोग्राफी, ईसीजी कहते हैं बेटा इसको, शॉर्टकट में क्या कहते हैं इसको, सुना होगा ना, ईसीजी करवाने जा रहे हैं भैया, ईसीजी का मतलब है इकोकार्डियोग्राफी। तो वहाँ पर कौन सी तरंगों का प्रयोग किया जाता है बताइए बेटा। याद रखना या तो ईसीजी हो या सीटी स्कैन हो। बेटा सीटी स्कैन कब किया जाता है? जब आपके ब्रेन में कोई प्रॉब्लम होती है, यानी कि मस्तिष्क में, यानी कि दिमाग की कोई बीमारी होती है, तो याद रखना क्या किया जाता है? सीटी स्कैन किया जाता है। सीटी स्कैन हो या फिर आपका ईसीजी हो हृदय वाला, दोनों में जो प्रयोग होता है वो पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग होता है मेरे बच्चे। अल्ट्रासाउंड में, अल्ट्रासाउंड तो सबने करवाया होगा आपके घर के अंदर, कोई ना कोई तो ऐसा मेंबर होगा जिसका अल्ट्रासाउंड हुआ हो, तो उसमें भी अल्ट्रासाउंड में भी किस तरंग का प्रयोग होता है बेटा? अल्ट्रासोनिक का प्रयोग होता है। अल्ट्रासोनिक की जो आवृत्ति है वो किससे ज्यादा बताई थी मैंने आपको, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखो, फ्रीक्वेंसी किससे ज्यादा होती है बेटा इसकी? 20,000 हर्ट्ज से अधिक होती है। किससे ज्यादा होती है बेटा? 20,000 हर्ट्ज से अधिक होती है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, मोर देन 20,000 हर्ट्ज। याद रखना सीटी का जो फुल फॉर्म होता है ना, कंप्यूटेड, सीटी का फुल फॉर्म क्या होता है सीटी स्कैन का? कंप्यूटेड टोमोग्राफी। क्या होता है? कंप्यूटेड टोमोग्राफी स्कैन। बेटा ये फुल फॉर्म भी बहुत जरूरी है आपके लिए। क्या होगा बोलो? कंप्यूटेड टोमोग्राफी स्कैन। जैसे ईसीजी का फुल फॉर्म क्या है? इकोकार्डियोग्राफी या इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। याद रखेंगे इस बात को। चलें अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं मेरे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन 10 का आंसर बताओ क्या आएगा। सवाल 10, मैंने एक भी प्रश्न नहीं छोड़ा जो आप लोगों को ना मिलेगा आपके एग्जाम में। मुझे पता है रेलवे का जब भी पेपर होगा तो इतनी सारी शिफ्ट में एग्जाम होगा ना, लेकिन यार अगर साउंड चैप्टर से कोई सवाल आएगा किसी भी शिफ्ट के अंदर आएगा, मेरी क्लास के बाहर नहीं आएगा। कल को दूसरा टॉपिक होगा, ऐसे ही 21 दिन 21 टॉपिक्स, फिजिक्स केमिस्ट्री खत्म। क्लियर? बताओ बेटा, निम्नलिखित में से सोनार द्वारा, सोनार एक यंत्र है जो जहाज, ये पानी का जहाज है, इसके अगले हिस्से में जो एक यंत्र है डिवाइस, वो कौन सा लगाया जाता है बेटा? सोनार। और सोनार भी कौन सी तरंगों का प्रयोग करता है? तो बेटा याद रखना सोनार भी पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग करता है। याद रखना मेरे प्यारे बच्चों, सोनार भी अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक का मतलब क्या है बेटा? पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग करता है, जो अभी मैं आपको समझा रहा था ना, जिनकी आवृत्ति 20,000 से अधिक होती है, उनका ही प्रयोग करता है सोनार। और इससे हम ऑल ऑफ the above सही होगा, क्योंकि इससे, इस यंत्र से पानी के नीचे की वस्तु की दूरी पता लगाई जाती है, पानी के अंदर वस्तु की दिशा पता ही लगाई जाती है, और पानी के अंदर वस्तु की गति, तीन चीज बताता है। पानी के अंदर अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है उसकी दिशा क्या है, उसकी गति क्या है, और उस वस्तु की दूरी क्या है, तीनों चीज बताता है कौन बेटा? हमारा एक यंत्र है जो पानी के जहाज के अगले हिस्से में लगता है, जिसे सोनार कहते हैं। सोनार का जो फुल फॉर्म होता है ना, ये पेपर में छपता है, बार बार आता है बेटा। सोनार की फुल फॉर्म क्या होती है? तो याद रखना साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। क्या होती बेटा? Sound navigation and ranging. ये सोनार का पूरा नाम बेटा, हिंदी और इंग्लिश में ना फुल फॉर्म एक ही रहती है। कहीं सोच रहे हो सर जी हिंदी में फुल फॉर्म बताओ, अरे पगलो, ठीक है, हिंदी में और इंग्लिश में फुल फॉर्म वही होती है। हमारे कुछ बच्चे यूपी से होंगे, कौन कौन है एक बार कमेंट वर्क करके बताओ, यूपी बोर्ड से पढ़े हुए। मैं भी यूपी से ही बिलोंग करता हूं और यूपी से ही पढ़ा हुआ हूं, ठीक है। तो आप लोग घबराओ मत, क्लास बाइलिंगुअल होगी बेटा, हिंदी में भी होगी और इंग्लिश में भी होगी, ठीक है, चिंता मत करो, ठीक है। आप लोग साथ दो, भरोसा करो अपने सर पर, 21 दिन के अंदर पूरी साइंस, एक सवाल बाहर नहीं आने दूंगा, भरोसा करो एक बार, ठीक है। तो चलो बताओ आंसर क्या आएगा बेटा, इसकी फुल फॉर्म इंग्लिश में ही याद रखना, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। बताइए बेटा क्वेश्चन 11 का सही आंसर क्या आएगा, ठीक है, बताओ।
तुम मेरी जान हो यार, यूपी बिहार वालों, दिल्ली वालों, एमपी वालों, झारखंड, सब तुम मेरी जान हो, चिंता मत करो। तुम्हारे लिए तो दिन रात एक करनी पड़ जाए ना मुझे तो मैं करूंगा, तुम्हारे लिए ना खाना पीना छोड़ना पड़ जाए ना मैं छोड़ूंगा, लेकिन तुम्हारे लिए 21 दिन के अंदर ऐसा कंटेंट दे के चला जाऊंगा कि आप हमेशा याद रखोगे। रेलवे का हर प्रश्न आने वाली परीक्षा जो भी रेलवे की होगी यहीं से आएगा, ठीक है। चलो बताओ, निम्नलिखित में से कौन सी आवृत्ति एक की एक अन्य इकाई है? देखो आवृत्ति जो होती है, वैसे तो इसका यूनिट क्या होता है बेटा? हर्ट्ज। वैसे तो आवृत्ति का एक मात्रक होता है, क्या कहते हैं बेटा उसको? हर्ट्ज कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? हर्ट्ज। लेकिन आवृत्ति का दूसरा मात्रक बताओ, कितना बेहतरीन क्वेश्चन है बेटा, बताओ। एक तो आवृत्ति का मात्रक क्या होता है? हर्ट्ज होता है, आपको दूसरा बताना है, ठीक है। तो देखो बेटा, डेसिबल गलत है, ये सही है आपका। साइकिल पर सेकंड, मीटर पर सेकंड गलत है, अरे ये भी गलत है। याद रखना सेकंड का मतलब होता है समय, दूसरा नहीं भाई, ठीक है। ये गलत है, ये भी गलत, तीसरा सही। क्योंकि बेटा आपको पता है एक चीज मैं आपको आज बताता हूं बेटा, याद रखना, आवृत्ति जो होती है ना, आवृत्ति, इसका एक फॉर्मूला होता है बेटा, फ्रीक्वेंसी का एक फॉर्मूला होता है मेरे प्यारे बच्चों, याद रखना। फ्रीक्वेंसी का सूत्र होता है एक बटे टाइम, एक बटे समय, एक बटे समय किसका फॉर्मूला होता है? आवृत्ति निकालने का। एक बटे समय किसका फॉर्मूला होता है बेटा? म्यू। इससे म्यू से दर्शाते हैं आवृत्ति को और टाइम को टी से दर्शाते हैं। ये आवृत्ति निकालने का एक सूत्र होता है हमारे यहां, ठीक है। और बेटा याद रखना, सेकंड टाइम का यूनिट क्या होता है? सेकंड। तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं साइकिल पर सेकंड, क्योंकि एक बटे सेकंड हो जाएगा ना, यूनिट क्या हो जाएगा तो बोलो, मात्रक क्या हो जाएगा बेटा? जल्दी से कमेंट करके बताओ। एक तो हर्ट्ज हो गया आवृत्ति का मात्रक, एक तो हर्ट्ज हो गया, दूसरा क्या हो जाएगा बेटा? ये सेकंड जब ऊपर जाएगा तो सेकंड की घात माइनस एक होगा। इसे मैं साइकिल पर सेकंड भी लिख सकता हूं, इसे मैं बेटा साइकिल पर सेकंड भी लिख सकता हूं। बेटा लेवल थोड़ा थोड़ा अप होता जाएगा। रवि सैनी जी आप लोग घबराओ मत, मेरे ऊपर भरोसा करो, आप चिंता मत करो, ठीक है। याद रखना, या तो सेकंड इनवर्स कह लीजिए, सेकंड इनवर्स कह लीजिए, या साइकिल पर सेकंड कह लीजिए मेरे प्यारे बच्चों, आंसर आपका यही होगा। क्लियर है? चले अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन बताओ, क्वेश्चन नंबर 12 का सही उत्तर क्या आएगा? ठीक है, 12 का सही उत्तर क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों बताइए, ठीक है। न्यूमेरिकल भी आएगा, घबराओ मत, सब कुछ आएगा, न्यूमेरिकल, कंसेप्चुअल क्वेश्चन, थ्योरी, सब कुछ आएगा बेटा, क्यों परेशान हो रहे हो, ठीक है। फिजिक्स भी, फिजिक्स पहले 10 दिन, देखो मैंने पहले ही आपको टाइम टेबल बता दिया है कौन से दिन क्या पढ़ाया जाएगा, वीडियो के स्टार्टिंग में देख लेना। पहले 10 दिन में फिजिक्स के 10 टॉपिक खत्म और अगले 10 दिन के अंदर केमिस्ट्री के 10 टॉपिक खत्म। इस तरीके से हम अपनी मैराथन को अंजाम देंगे, ठीक है। बताओ बेटा, तापमान स्थिर होने पर, यानी कि टेम्परेचर तो सेम है, जैसे मैं बोल रहा हूं तो टेम्परेचर तो सेम है, लेकिन अगर दबाव, प्रेशर में कोई चेंज होता है तो बताओ क्या संबंध है? क्या प्रेशर का ध्वनि की चाल से कोई संबंध है?
बताओ बेटा, यानी what is the relationship between speed of sound and the pressure, यानी क्या ध्वनि की चाल का दाब, प्रेशर का मतलब दाब, इसके साथ कोई संबंध है क्या? आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ क्या होगा सही आंसर बेटा। व्युत्क्रमानुपाती, एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं, या इनमें से कोई नहीं, या सीधे अनुपातिक। बेटा याद रखना, याद रखना सी। अरे भैया स्पीड जो होती है ना, साउंड का जो स्पीड होती है, साउंड का जो स्पीड होता है, ध्वनि का जो चाल होता है, ध्वनि का जो चाल होता है मेरे प्यारे बच्चों, ये तापमान पे निर्भर करता है। ये किस पे करता है? ये तापमान पे निर्भर करता है। और मैंने बताया भी था कि तापमान पे कैसे निर्भर करता है। दूसरी चीज किस पे डिपेंड करता है? आर्द्रता पे डिपेंड करता है बेटा। बेटा याद रखना कि ध्वनि की चाल तीन चीज पे डिपेंड करती है। पहला तापमान, उसका सूत्र भी मैंने आपको बताया कि किस तापमान पर कैसे निकालेंगे स्पीड चाल, बताया 0.61 गुणा टी प्लस 332 बताया फॉर्मूला। अब सुनो क्या है, दूसरी चीज किस पे डिपेंड करता है? ह्यूमिडिटी, आर्द्रता, यानी मौसम में कितनी नरमाई है। अगर बारिश का मौसम होगा तो ह्यूमिडिटी ज्यादा है, इसका मतलब साउंड तेज चलेगी, यानी जितनी ज्यादा ह्यूमिडिटी होगी, आर्द्रता, ठीक है, उतना तेज होगा स्पीड, जितना तापमान तेज होगा उतना स्पीड तेज होगा चाल। लेकिन एक चीज और है जिस पे डिपेंड करता है बेटा स्पीड, वो है डेंसिटी, यानी घनत्व, यानी जो मौसम है ना, ये मौसम जो है, वातावरण जो है, इसका घनत्व कितना है मेरे बच्चों, डेंसिटी कितना है, इस पे भी निर्भर करता है। तो ये तीन चीज हैं जिन पर चाल क्या करता है बेटा, डिपेंड। प्रेशर से कोनो मतलब नहीं है, प्रेशर से चाल का कोनो मतलब नहीं है, प्रेशर दाब पर कोई निर्भर नहीं करता, दाब और चाल एक दूसरे से स्वतंत्र हैं, कोई डिपेंड नहीं करता बेटा, ठीक है, याद रखना। इनके तो क्या होता है डायरेक्टली, यानी जितना ये बढ़ेंगे उतना ये भी बढ़ेगा चाल भी, लेकिन घनत्व के क्या होता है बेटा, घनत्व के होता है व्युत्क्रमानुपाती, यानी कि अगर इनवर्सली, घनत्व के क्या होता है बेटा, इनवर्सली। इनवर्सली का मतलब जानते हो, जल्दी से बताओ, इनवर्सली का मतलब जानते हो, कौन कौन जानता है? यानी कि घनत्व ज्यादा होगा, घनत्व ज्यादा होगा, क्या होगा, चाल कम होगा। याद रखना इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बेटा ये, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आप लोग मेरी बात को समझने की क्या करेंगे, कोशिश करेंगे बेटा। इनवर्सली किसके है, अरे अगर डेंसिटी ज्यादा हुआ चाल कम, डेंसिटी कम है तो चाल ज्यादा, इसके तो व्युत्क्रमानुपाती हो गया, लेकिन बाकी दो जो है इनके क्या हो गया, अनुक्रमानुपाती, वो बढ़ेंगे तो वो भी बढ़ेगा चाल, वो घटेंगे तो वो भी घटेगा चाल। क्लियर है तीनों पॉइंट, बहुत बढ़िया। सही जवाब क्या था, सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर तेरह, बताओ क्वेश्चन तेरह का सही आंसर क्या आएगा बेटा, बताइएगा भाई, क्वेश्चन तेरह का सही आंसर क्या आएगा बेटा, बताओ। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है सारे के सारे बेटा, कमेंट करके बताओ जल्दी से, कमेंट करके बताओ जल्दी से भाई सभी लोग, बताओ बेटा।
बताओ क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों आंसर? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बताइए। देखो चमगादड़ जो होती है बैट, चमगादड़ का मतलब बैट, ये कौन सी ध्वनि उत्पन्न करती है? देखो बच्चे ये ध्वनि तो उत्पन्न करती है, साथ ही साथ मेरे प्यारे बच्चों ये सुन भी सकती है, उस ध्वनि को सुन भी सकती है और उत्पन्न भी करती है। बताओ क्या है, कौन सी ध्वनि है? तो सही आंसर जो होगा मेरे प्यारे बच्चों अल्ट्रासोनिक होगा। पहले ही बता चुका हूं, पहले ही बता चुका हूं भैया, अल्ट्रासोनिक होगा। सोनार यंत्र जो है वो भी इसके ऊपर काम करता है, कुत्ता बिल्ली भी इसको सुन सकते हैं। याद रखना चमगादड़ भी किसका उदाहरण है? अल्ट्रासोनिक। जो बेटा ये कह रहा है ना इंफ्रासोनिक, गलत बेटा, इसका एग्जाम्पल तो कौन है? कबूतर है, कबूतर इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। हाथी एलिफेंट इसका एग्जाम्पल है। हम, हम जो है मानव, मानव ना तो इस तीसरे इसको सुन सकता ना ही इसको सुन सकता। इसकी आवृत्ति 20 से कम और ये 20,000 से ज्यादा। हम जो सुनते हैं वो ऑडिबल होती है बेटा, 20 और 20,000 के बीच में होती है। क्या आप लोग मेरी बातों पर ध्यान दे रहे हो? अगर ध्यान दे रहे हो तो चिंता मत करो फिर अब, ठीक है। बताइए क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर क्या आएगा? क्वेश्चन 14, भाई जल्दी जल्दी बताएंगे आप लोग, ठीक है, क्योंकि जितना क्वेश्चन हम करेंगे उतना महत्वपूर्ण होगा मेरे प्यारे बच्चों। बताओ क्वेश्चन 14 का आंसर क्या आएगा भाई? जितने बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं लाइक शेयर जरूर करते रहेंगे बेटा। बताओ लाउड स्पीकर जो होता है, लाउड साउंड अधिक दूरी तक जा सकता है, इसका क्या कारण है? भाई देखो मैं तेज बोलने लग जाऊं तो दूर तक आवाज सुनाई देगी, अगर मैं धीमे धीमे बोल रहा हूं तो इस कमरे के अंदर सुनाई देगी, तेज अगर मैं बोलता हूं तो पड़ोसी भी आ जाएंगे भैया कि ये कौन चीख रहा है इतनी जोर जोर से। तो क्या कारण है कि तेज आवाज दूर तक सुनाई देती है, इसका कारण क्या है बेटा? जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओगे। और मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि 90% जब यह सवाल आरपीएफ के अंदर पूछा गया तो 90% बच्चों ने इसका आंसर गलत दिया। क्यों? क्योंकि अब भी तुम गलत दे रहे हो, ये गलत है, ए वाला डी वाला गलत है बेटा। हाई एनर्जी, उच्च ऊर्जा के कारण ये ज्यादा तेज जाती है। याद रखना मेरे प्यारे बच्चों, इस चीज को बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप तेज बोलोगे, अगर आप क्या बोलोगे, तेज बोलोगे, याद रखना आपका जो एम्पलीट्यूड है, अगर आप तेज बोलोगे तो आपका आयाम जो होगा, आयाम कहते हैं ऊंचाई को, जैसे ये ध्वनि तरंग कोई जा रही है तो ये जो हाइट होती है ना, हाइट बेटा, ये जो ऊंचाई होती है, ऊंचाई, इसे आयाम कहते हैं। आप जब तेज बोलोगे तो आपका आयाम भी बहुत ज्यादा होगा, और अगर आपका आयाम ज्यादा है ना तो आपकी जो एनर्जी है बेटा ये भी क्या होती है, ज्यादा होती है। ऊर्जा क्या होती है, ऊर्जा भी ज्यादा होती है अगर आपका आयाम ज्यादा है, ठीक है। बस ये बात लिख लो और याद कर लो मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग याद रखना बिल्कुल। हाँ सर जी, ठोस की डेंसिटी अधिक है तो, हाँ बेटा देखो ठोस जो होता है उसकी डेंसिटी क्या होती है, अधिक होती है, मैंने आपको बताया। इसलिए सॉलिड में और आपका लिक्विड में और गैस में आपका क्या होता है, सीक्वेंस होता है हमारा किसका, Sound का, ठीक है। याद रखना मेरे प्यारे बच्चों, क्लियर। आयाम अगर अधिक है तो आप तेज बोल रहे होंगे, अगर आपका आयाम कम है तो आप धीमे बोल रहे होंगे, तो एनर्जी भी क्या होगी, कम। तो कोई दूर तक सुन पा रहा है ना, तो मेरी जो आवाज है उसकी एनर्जी ज्यादा है, ठीक है। याद रखेंगे बेटा, पूछो जितनी भी प्रॉब्लम है पूछो बेटा, क्लियर है। चलो अगला सवाल बेटा क्या आएगा बताइएगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 15 बताओ क्या आएगा। क्वेश्चन नंबर 15 बताओ क्या आएगा बेटा। बिल्कुल सबसोनिक क्या होता है बेटा? सबसोनिक कोई ऐसी, सबसोनिक जो आप पूछ रहे हो ना क्या होता है, नहीं, सबसोनिक हमारी Sound का टाइप ही नहीं होता। ध्वनि तीन ही प्रकार की होती है बेटा, एक पहला ऑडिबल, दूसरा इंफ्रासोनिक, तीसरा अल्ट्रासोनिक। ध्वनि तीन प्रकार की होती है, सबसोनिक कोई ध्वनि का प्रकार नहीं होता है, ठीक है बेटा। हर्ष याद रखेंगे आप लोग इस चीज को। बताओ एक बैल, सबसे इंपोर्टेंट सवाल है, इसको है ना ऐसे स्टार लगा लो। एक बैल किसके बराबर होता है? एक बैल किसके बराबर होता है बताइए बेटा, ठीक है। एक बैल किसके बराबर होता है? तो याद रखना एक बैल 10 डेसिबल के बराबर होता है। डीबी का मतलब पता है क्या होता है? डीबी का मतलब होता है डेसिबल। डीबी का मतलब क्या होता है बेटा? डेसिबल होता है। मैं आपको एक चीज बताता हूं मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको एक चीज बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। डेसिबल पता है किसे कहते हैं? डेसिबल जो है वो तीव्रता जो होती है ना हमारा, लाउडनेस, तीव्रता का मतलब क्या होता है? लाउडनेस जो होता है ना, लाउडनेस, इसका मात्रक होता है कि मैं जो है, मैं कितनी तेज बोल रहा हूं, मैं कितनी तेज बोल रहा हूं, तो इसको मैं डेसिबल में मेजर करता हूं बेटा। मैं कितनी तेज बोल रहा हूं बेटा, इसको डेसिबल में मेजर करता हूं। एक बच्चे कह रहे हैं सर क्वेश्चन नंबर 13 को हिंदी में लिखो। बेटा हिंदी में लिखा हुआ है, चमगादड़ द्वारा उत्पन्न ध्वनि है, हिंदी में ही तो लिखा हुआ है भाई, ऐसे क्यों करते हो आप लोग, ठीक है। मतलब तुम लोग ना मुझे परेशान करना चाहते हो। देखो अब यहां से देखो बेटा, याद रखना कितनी तेज मैं बोलता हूं, मैं कितनी तेज बोलता हूं बेटा, याद रखना सर गाय से थोड़ा बड़ा, क्या है गाय से थोड़ा बड़ा, याद रखना बेटा, बैल नहीं, अरे बैल डैश वो गाय बैल नहीं, तुम ना पिटाओगे, एक डंडा लेके आओ सर जी इनके लिए, आज इनकी पिटाई कर देता हूं। ये तो गाय बैल खेल रहे हैं, मैं यहाँ दिन रात एक करके इनके लिए मेहनत कर रहा हूं, ये गाय बैल खेल रहे हैं, ठीक है। अरे पगलो याद रखना बच्चे, लाउडनेस मैं कितनी तेज बोलता हूं उसका मात्रक डेसिबल होता है, ठीक है। यानी अगर मैं बोलूं धीमे धीमे बोलूं, बाबू समझ में आया मेरा बच्चा समझ में आया, तो तो ये मान लो 5 डेसिबल से बोल रहा हूं, और मैं बोलूं बेटा समझ में आया या नहीं आया, तो अब मान लो मैं 10 डेसिबल से बोल रहा हूं, तो जितना तेज मैं बोलूंगा उतना डेसिबल में बढ़ता रहेगा। और डेसिबल तो होती है, एक और यूनिट होती है जिसे कहते हैं बैल। तो एक बैल जो होता है, एक बैल जो होता है वो किसके बराबर होता है बेटा, 10 डेसिबल के बराबर होता है। याद रखेंगे एक बैल जो होता है वो किसके बराबर होता है, 10 डेसिबल के बराबर होता है। ये बात आप लोग याद रखना, क्लियर है। जैसे मैं कह दूं ना कि मीटर, एक मीटर बराबर कितने होते हैं, 100 सेंटीमीटर, याद है।
जल्दी से बताओ, एक मीटर बराबर कितने होते हैं? सौ सेंट। अगर तुम्हें लग रहा है ना कि सर समझ नहीं आ रहा, थ्योरी पढ़ाओ, बेटा थ्योरी की, की थ्योरी की क्लास तो आएंगी जब आपका एग्जाम आएगा, लेकिन इक्कीस दिन में क्वेश्चन को भी रट्टा मार दिया ना, इक्कीस दिन में क्वेश्चन को भी रट्टा मार दिया तो मैं चैलेंज करता हूं कि आपके पेपर में नहीं आएगा इससे बाहर, ठीक है। तो जैसे एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, वैसे ही एक बैल में कितने डेसिबल? दस। बताओ बेटा सोलहवां क्वेश्चन बताओ, the voice box is called, यानी वॉइस बॉक्स जो होता है उसे क्या कहते हैं? ये ये मैंने शायद पढ़ाया भी था परसों की क्लास के अंदर आपको पढ़ाया था जब मैंने, ठीक है। बताओ बेटा जल्दी से बताओ क्या होगा। वॉइस बॉक्स, मानव का जो आवाज निकलती है जहां से, उसे क्या कहते हैं? कौन सा अंग है जो वॉइस बॉक्स कहलाता है? बताया था जब मैंने Sound का चैप्टर एक बार पढ़ाया था आपको थ्योरी, तो बताया था या नहीं बताया था? एक बार कमेंट करके बताओ। याद रखना पेट को थोड़ी कहते हैं, पेट में से आवाज थोड़ी आती है भैया, मुंह से आवाज आती तो मुंह से है, लेकिन उत्पन्न कहां से होती है, उसे वॉइस बॉक्स कहते हैं बेटा। याद रखना गला, ये लिरनेक्स कहते हैं इसको बेटा, लिरनेक्स कहा जाता है। स्टार्च गलत है, C is the right answer. बेटा ये जो लिरनेक्स है ना, गला, इसके अंदर वोकल कॉर्ड पाया जाता है। क्या पाया जाता है इसके अंदर? वोकल कॉर्ड पाया जाता है, जिसे कहते हैं वाक तंतु, और इसी में से हमारी आवाज निकल के आती है। जैसे ये गला है ना बेटा, ये गला, इसके अंदर दो वोकल कॉर्ड होते हैं, एक लेफ्ट में एक राइट में, एक दाएं में एक बाएं में, ये दो वोकल कॉर्ड होते हैं और इनमें वाइब्रेशन होता है। इस वोकल कॉर्ड के अंदर क्या होता है बेटा? कंपन होता है, और तब हमारी आवाज निकल के आती है, क्योंकि ध्वनि जो उत्पन्न होती है ना वो वाइब्रेशन से होती है। ध्वनि जो उत्पन्न होती है वो क्या होती है बेटा? ठीक है, वाइब्रेशन, कंपन से उत्पन्न होती है ध्वनि, तो याद रखेंगे। अच्छा याद रखना, वोकल कॉर्ड जो होता है ये मेल और फीमेल के अंदर साइज इसका अलग अलग होता है बेटा, ठीक है। महिला जो होती है ना उनकी आवाज अलग होती है, क्यों? क्योंकि उनका वोकल कॉर्ड छोटा होता है। याद रखना, अगर मैं पूछूं कि ये जो वोकल कॉर्ड है ये पुरुषों के अंदर कितना साइज होता है, तो याद रखना एक दशमलव सात पांच से लेकर दो दशमलव दो पांच सेंटीमीटर। ये लिख लो मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, ये लिख लो मेरे प्यारे बच्चों। और अगर मैं पूछूं फीमेल के अंदर, महिलाओं के अंदर इसका साइज क्या होता है, तो बेटा जीरो पॉइंट फाइव छोटा होता है। कितना छोटा होता है बोलो? जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर छोटा होता है। लिख लीजिए आप लोग, कितना हो जाएगा जब इसमें से जीरो पॉइंट फाइव घटाओगे तो आंसर बताओ मुझे क्या आएगा। आंसर आएगा सर जी एक दशमलव दो पांच से लेकर एक दशमलव सात पांच सेंटीमीटर, यानी इधर से भी जीरो पॉइंट फाइव घटाया, इधर से भी जीरो पॉइंट फाइव घटाया, तो कितना छोटा होता है बेटा? जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर छोटा होता है। इसीलिए मेल फीमेल की जो वॉइस है इसमें काफी अंतर होता है, ठीक है बेटा, याद रखो जल्दी से।
क्लियर है? वॉइस बॉक्स किसे कहा जाता है? ये वोकल कॉर्ड वाइब्रेट करता है। आगे चले अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सत्रह। अब ये सवाल जो है ये न्यूमेरिकल है, और सच बताऊं ना, ये न्यूमेरिकल का आंसर जिस बच्चे ने दे दिया ना, भाई साहब समझ जाना बेहतरीन तैयारी कर रहे हो आप लोग। बेटा कौन सा सूत्र लगाना है? सिर्फ ये वाला, v बराबर लैम्बडा म्यू, ये सूत्र लगाना है। V का मतलब, v का मतलब चाल, स्पीड, इसका मतलब तरंग दैर्ध्य। लगा देना जरा, लगा देना जरा कितना आएगा आंसर। और इसका मतलब क्या है? म्यू का मतलब आवृत्ति। लगा देना जरा आंसर क्या आएगा, फ्रीक्वेंसी जिसे कहते हैं। भाई इंग्लिश और हिंदी माध्यम वालों सुन लो, सवाल तुमको ही करना है, मैं नहीं करूंगा। वेवलेंथ बताओ बेटा क्या आएगा आंसर। न्यूमेरिकल कह रहे थे ना बहुत देर से, न्यूमेरिकल कब आएंगे, अब बताओ आंसर क्या आएगा। और एक बात याद रखना कि आवृत्ति जब भी लोगे ना तो बेटा इसको हर्ट्ज में लेना है, एच जेड। कहीं कहीं पर आपको किलो हर्ट्ज में दे देता है, किलो हर्ट्ज में, तो किलो को हर्ट्ज में बदलो दो हजार, एक हजार से गुणा कर देते हैं बेटा, ठीक है, एक हजार से। और जब भी इसको लो, तरंग दैर्ध्य को लो, तो ये मीटर में लेना, कभी भी सेंटीमीटर में मत ले लेना। किस में लेना बेटा? मीटर में लेना, सेंटीमीटर में कभी मत ले लेना। बताओ क्या होगा आंसर, जल्दी से बताओ क्या होगा आंसर। देखो बेटा सवाल को मैं आपको ना न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल करवा रहा हूं, एक सही तरीका, न्यूमेरिकल को कैसे करोगे एक अच्छा तरीका बताता हूं। देखो बेटा आपको न्यूमेरिकल जब भी आ जाए ना पेपर में, तो पहले क्या गिवन है, दिया क्या गया है सवाल के अंदर बेटा वो लिख लो। देखो क्या दिया गया है, आपको आवृत्ति दिया है, कितना दिया है? टू के एच जेड। तो मैंने क्या कहा था, पहले आवृत्ति को किलो से एक हजार से गुणा कर दो, यानी कितना आएगा, दो किलो हर्ट्ज में कितने हर्ट्ज हो जाएंगे बेटा, दो हजार। क्लियर है, समझ में आया? अगला क्या दे रखा है, तरंग दैर्ध्य, यानी लैम्बडा कितना दे रखा है, सैंतीस दशमलव पांच सेंटीमीटर। लेकिन मैंने क्या कहा था, इसको पहले मीटर में बदलो बेटा, तो इसको किससे भाग दे देंगे, सौ से भाग दे देंगे। भाई सौ से जब भाग दोगे तो दशमलव कहां पहुंच जाएगा। अरे गणित जानते हो कि नहीं जानते, आदित्य सर से गणित पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते, धुआंधार मैथ पढ़ाते हैं आपको, एकदम ट्रिक से पढ़ाते हैं, ठीक है। नहीं पढ़, अच्छा कौन कौन आदित्य सर से मैथ पढ़ता है एक बार कमेंट बॉक्स में बताओ। अगर मैं इसको सौ से भाग दूंगा तो दशमलव कहां पहुंच जाएगा, इधर, और ये किस में आएगा बेटा, ये सेंटीमीटर में नहीं आएगा, फिर किस में आ जाएगा बेटा, ये हमारा मीटर में आ जाएगा। क्लियर। अब देखो आपको इस क्वेश्चन में समय पूछा है, समय, तो पहले मैं ना चाल निकाल लेता हूं बेटा। v बराबर चाल बराबर क्या होता है, देखो लैम्बडा गुणा म्यू, यानी दो हजार में किससे गुणा कर दूं बेटा, इससे, लैम्बडा से इसमें गुणा कर दो, कितना आएगा जल्दी से कमेंट करके बताओ कितना आएगा भैया, कितना आएगा, सात सौ पचास आंसर आ जाएगा। जब आप इसको गुणा कर दोगे ना, दो हजार से इसके अंदर गुणा करोगे तो उत्तर कितना आएगा बेटा, सात सौ पचास। अब एक बात बताओ आप लोग मुझे, क्या यही आएगा ना, दो पंजे दस, दो सत्ते चौदह, एक पंद्रह, दो तीन छह, एक सात, ठीक है। अब सुनो बेटा, आपको पता है चाल बराबर सूत्र क्या होता है? अरे चाल बराबर सूत्र क्या होता है, किस किस को पता है? दूरी बटे समय। ये तो सेकंड क्लास में ही पढ़ लिया होगा, ये फॉर्मूला तो बचपन में ही रट्टा मार लिया होगा ना आप लोगों ने, चाल बराबर दूरी बटे समय, स्पीड बराबर क्या होता है भैया, डिस्टेंस अपॉन टाइम। किस किस ने पढ़ा है ये वाला फॉर्मूला? अब आपको इस क्वेश्चन में टाइम निकालना है, समय निकालना है, तो समय का सूत्र क्या हो जाएगा बेटा इस फॉर्मूले से? समय बराबर दूरी बटे चाल। दूरी कितना दिया हुआ है? दूरी दिया हुआ है डेढ़ किलोमीटर, और किलोमीटर को हमेशा याद रखना मीटर में लेना है। डेढ़ किलोमीटर का मतलब कितने मीटर हो जाएंगे? हजार से गुणा करोगे तो पंद्रह सौ मीटर आएगा कि नहीं आएगा? अरे डेढ़ किलोमीटर में कितने मीटर हो जाएंगे? एक हजार से गुणा करोगे तो पंद्रह सौ मीटर। और समय बराबर क्या होगा? दूरी, दूरी कितनी है? पंद्रह सौ, चाल कितनी है? साढ़े सात सौ। आंसर कितना आ जाएगा बेटा? दो सेकंड का समय आएगा। आंसर कितना आ जाएगा? दो सेकंड का समय आएगा। बोलो सियापति रामचंद्र की जय। समझ में आया क्वेश्चन कितना बेहतरीन था? समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल। दूरी सवाल में दिया गया है डेढ़ किलोमीटर, लेकिन हमेशा याद रखना दूरी हो या तरंग दैर्ध्य हो, वेवलेंथ मीटर में ही लेना है। क्या हो गया? पंद्रह सौ में ये चाल निकाल लिया, साढ़े सात सौ भाग दे दिया, उत्तर कितना आ गया? दो। समझ में आया या नहीं आया? ऐसे न्यूमेरिकल पेपर में बनेगा और इसी टाइप का आएगा, नहीं तो देख लेना आप लोग, पक्का आएगा, लिख के देता हूं, लिख लो। क्वेश्चन सत्रह का स्क्रीनशॉट ले लो, न्यूमेरिकल आया तो इसी टाइप का आएगा बेटा आपके पेपर में, ठीक है। चले क्वेश्चन नंबर अठारह बताओ। क्वेश्चन अठारह, नेक्स्ट न्यूमेरिकल। अब ऐसा नहीं है न्यूमेरिकल ही आएंगे सारे के सारे, नहीं, थ्योरी आएगी, न्यूमेरिकल तो आएंगे, बीच बीच में न्यूमेरिकल आएंगे बेटा, ठीक है भाई। जल्दी से बताओ बेटा, और सेशन को अगर मेहनत लग रही है कि किया है, मैं तो करता रहूंगा, इक्कीस दिन लगातार करूंगा, लाइक जरूर करते रहें बेटा, ठीक है। बताओ, यदि हवा में, देखो बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है बेटा, देखो हवा में गति कितनी है, तो गति का मतलब क्या होता है? वी, चाल का मतलब वी, तीन सौ तीस। आपको तरंग दैर्ध्य कितना दिया है बेटा? तरंग दैर्ध्य दिया है दस सेंटीमीटर। लेकिन मैंने क्या कहा था, मैंने कहा क्या था कि तरंग दैर्ध्य को सेंटीमीटर में नहीं मीटर में लेना है बेटा। बेटा रेगुलर यही क्लास चलेगी इक्कीस दिन तक, जब बेड़ा पार कर दूंगा ना इक्कीस दिन में रेलवे का, तब कोई और नई क्लास आएगी, उससे पहले नहीं। बेटा बताओ सेंटीमीटर को किसमें बदलना है? मीटर। तो सौ से भाग दे देंगे, कितना आएगा बेटा? दशमलव जीरो एक मीटर आएगा कि नहीं आएगा? बताओ भाई, दशमलव एक आएगा। कितना आएगा बताओ? जब सौ से भाग दे देंगे बेटा इसके अंदर तो क्या आएगा? दशमलव एक मीटर आएगा। सौ से भाग दे दूंगा बेटा। अब बताओ आपको निकालना क्या है? आवृत्ति निकालनी है। क्या निकालनी है? आवृत्ति। तो बेटा फॉर्मूला क्या होता था? V बराबर लैम्बडा म्यू। म्यू का मतलब होता है आवृत्ति, ठीक है। अब देखो यही निकालना है आपको म्यू, तो क्या हो जाएगा? V में चाल में तरंग दैर्ध्य से ये नीचे चला जाएगा। कितनी है? तीन सौ तीस। भाग कितने से देना है? दशमलव एक से भाग देना है। तो बेटा गुणा कर दोगे ऊपर नीचे दस का, तो ये पॉइंट हट जाएगा आपका। तो आंसर कितना आ जाएगा बोलो? तैतीस सौ आंसर आ जाएगा। कितना आएगा? तैतीस सौ आंसर आएगा। यानी कि ये ना ऑप्शन थोड़े से गड़बड़ लग रहे हैं, नहीं सही लग रहे हैं, गड़बड़ क्यों लग रहे हैं? C is the right answer, C is the right answer, ठीक है।
मेहनत आपकी और संघर्ष भी मेरा, मेहनत मेरी और संघर्ष भी आपका, दोनों मिलकर कोशिश करेंगे और इस जंग को 21 दिन के अंदर जीत लेंगे। 25 नंबर की तैयारी है, साइंस में 25 नंबर की तैयारी मैं आपको करवाऊंगा बेटा। देखो क्योंकि आप जब इसको करेंगे, 10 की पावर 3 है बेटा, ये ना पावर में 3 है, कहीं 103 समझ लो इसको, पावर है बेटा वो, ठीक है। तो इसका जब आप करोगे तो ये 3300 ही आएगा। कितना आएगा बेटा? ये 3300 ही आएगा आंसर। जब सी ऑप्शन को आप चेक करोगे तो आंसर क्या आएगा? 3300 ही आएगा। क्लियर है सब लोगों को? बढ़िया सवाल था कि नहीं सवाल था बेटा? ठीक है, 10 की पावर है वो, कहीं 103 मत समझ लेना, वो टाइपिंग मिस्टेक होती है बेटा थोड़ी सी इधर, तो वो 10 की पावर 3 है, याद रखेंगे आप लोग इस चीज को। बहुत बढ़िया। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 19 बताओ, क्वेश्चन 19 का आंसर बताओ बेटा क्या आएगा। एक, एक इको जो होता है, इको का मतलब आवाज जब गूंजती है, ठीक है, आवाज जब गूंजती है, 20 से 25 नंबर की सचिन कुमार जी आएगी। एएलपी की तैयारी मैं करवाऊंगा। ग्रुप डी 21 दिन के अंदर ग्रुप डी, एएलपी, एनटीपीसी, आपका आरपीएफ सिलेक्शन होगा, याद रखना आप लोग इस चीज को। बेटा देखो, जैसे मैं ये खड़ा हूं और मैंने कुछ भी बोला, ये दीवार है, इससे मेरी आवाज गई, टकराकर मुझे वापस सुनाई दी, तो इस घटना को इको कहते हैं, गूंज कहते हैं। इस गूंज के लिए कितना समय लगेगा, यानी मेरी आवाज इस दीवार से टकराई, टकरा के मुझे सुनाई दी, कितने समय के अंदर इको होता है। तो याद रखना बेटा, सही आंसर जो होगा वो होगा 0.1 सेकंड। क्या होगा? सही आंसर जो होगा वो होगा 0.1 सेकंड के अंदर आपकी आवाज आपको सुनाई देगी। और जो डिस्टेंस होती है ना बेटा, ये दूरी, ये मिनिमम डिस्टेंस, यानी जब भी आवाज गूंजेगी तो उसके लिए कई बार बेटा आपको न्यूनतम दूरी पूछा जाता है। यानी एक से, जीरो दशमलव एक का मतलब क्या है कि एक सेकंड का दसवां हिस्सा। भाई एक सेकंड में 10 से अगर भाग दे दूं तो इतने छोटे से टाइम में मेरी आवाज मुझे वापस सुनाई अगर दे जाती है तो मैं कहूंगा कि मेरी आवाज गूंज रही है। एक सेकंड का कौन सा हिस्सा बेटा? दसवां हिस्सा। क्लियर? याद रखेंगे इसको वन बाई टेन भी लिख सकता हूं मैं। अब कितनी दूरी होनी चाहिए बेटा? मिनिमम डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, यानी इको होने के लिए न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए बताओ? न्यूनतम दूरी होनी चाहिए मेरे बच्चे 17.2 मीटर। याद रखना कितनी होनी चाहिए? 17.2 मीटर की दूरी न्यूनतम होनी चाहिए मेरे प्यारे बच्चों, ये याद रखना। और सुनो, आज देख रहे हैं ये बच्चे लाइव, हर रोज 10 बजे ऐसे ही आना है, हर रोज। कल एक नया टॉपिक होगा, क्या होगा बताऊंगा, ठीक है। अब जब भी मेरे बच्चे, ऐसा तो नहीं है यही बच्चे देखेंगे, जब भी बच्चा जब भी लाइव देखे, आज एक महीने बाद, कल परसों, जब भी लाइव लाइव इस क्लास को देखे ना, तो भाई सुनो मेरी बात, भरोसे के साथ देखना, क्योंकि अगर तुमने भरोसा कर लिया तो आपको कोई रोक नहीं सकता बेटा पेपर में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 बताओ, क्वेश्चन 20 बताओ बेटा क्या आएगा। इंटेंसिटी यानी ध्वनि तरंग की जो तीव्रता होती है, इंटेंसिटी का मतलब तेज, इंटेंसिटी का मतलब तेज, तीव्रता जो होती है किसके डिपेंड करती है। और यह सवाल करवा चुका हूं मैंने, क्या कहा था कि जितनी तीव्रता होगी, तीव्रता का मतलब क्या है भैया, जितना तुम तेज बोलोगे तो उतना तुम्हारा जो ये तरंग है ये ऊपर तक जाएगी, ये तरंग तुम्हारा ऊपर तक जाएगी। इसका मतलब इस हाइट को पता है क्या कहते थे, इस हाइट को एम्पलीट्यूड कहते थे, यानी कि आयाम कहते थे। तो बेटा किस पे डिपेंड करेगी तीव्रता बताओ, किसके समानुपाती, समानुपाती का मतलब किस पे निर्भर करती है। तो याद रखना किस पे निर्भर करती है भैया, जितना तेज बोलोगे उतना आपका आयाम ज्यादा होगा, जितना धीमे बोलोगे, जितना धीमा बोलोगे उतना आयाम ऐसे कम होगा। ये हाइट जो है ना ये कम होगी तो आयाम कम हो जाएगा। क्लियर है सब बच्चों को? बहुत बढ़िया बेटा। क्वेश्चन 21 का आंसर बताओ क्या आएगा। क्वेश्चन 21 का आंसर बताओ क्या आएगा। कौन सा शब्द ध्वनि तरंग से संबंधित नहीं है? कौन सा शब्द? ठीक है बेटा, सर प्लीज प्योर हिंदी, बेटा प्योर हिंदी तो नहीं, लेकिन 50% हिंदी 50% इंग्लिश में बोलूंगा, एक वर्ड भी नहीं होगा जो हिंदी इंग्लिश दोनों में नहीं लिखूंगा। बताओ बेटा क्या आएगा। कौन सा शब्द ध्वनि तरंग से संबंधित नहीं है, यानी ध्वनि से संबंधित कौन नहीं है? देखो बेटा हर्ट्ज होता है, डेसिबल होता है, कैंडेला नहीं होता। बेटा हिंदी में भी ऑप्शन क्या रहेगा, कैंडेला जो होता है ये ध्वनि तरंग से संबंधित नहीं है। हर्ट्ज होता है आवृत्ति का मात्रक, अरे बताया था ना हर्ट्ज आवृत्ति का, डेसिबल किसका होता है, तीव्रता का होता है, ठीक है, ये किसका होता है, ये आवृत्ति का होता है। और मैक संख्या जो होती है ना, जो फाइटर जेट जाते हैं ना, fighter jet, fighter fighter jet, लड़ाकू विमान जो होते हैं, लड़ाकू विमान जो होते हैं, तो ये जो जाते हैं ना बेटा, ये सुपरसोनिक चाल से जाते हैं। इनकी जो चाल होती है इसे क्या कहा जाता है, सुपरसोनिक चाल। क्या कहते हैं बेटा इसको, सुपरसोनिक स्पीड कहते हैं। क्या होती है सुपरसोनिक स्पीड, कोई बताएगा मुझे? सुपरसोनिक स्पीड ऐसी स्पीड होती है बेटा जो ध्वनि की चाल से तेज होती है। अगर कोई वस्तु, अगर कोई वस्तु साउंड की स्पीड से भी तेज चले, ध्वनि की चाल से भी तेज चले, ऐसी चाल को सुपरसोनिक चाल कहते हैं। अगर कोई ऑब्जेक्ट साउंड की स्पीड से भी तेज चले, ध्वनि की चाल से भी तेज चले, तो उस चाल को क्या कहा जाता है, उस वस्तु की उस चाल को सुपरसोनिक। उसको मैक संख्या में मापा जाता है। किसमें मापा जाता है बेटा, मैक संख्या। याद रखना, मैक का मतलब समझ में आया, मैक संख्या में क्या मापा जाता है, सुपरसोनिक चाल, लड़ाकू विमान की। सुपरसोनिक चाल का मतलब सर जी ऐसी चाल जो ध्वनि की चाल से भी अधिक हो, साउंड की स्पीड से भी अधिक हो, उसको सुपरसोनिक चाल कहते हैं। ठीक है बेटा, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 22 बता दीजिए आप लोग इस बार, ठीक है। और एक सवाल हमारा होमवर्क रहेगा मेरे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर आप लोग मुझे बता दो क्या आएगा क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर। वर्षा के दिनों में ध्वनि अधिक दूर तक सुनाई देती है क्यों? वर्षा के दिनों में ध्वनि अधिक दूर तक सुनाई देती है क्यों? इसका आंसर क्या होगा?
भाई वर्षा का दिन है तो हवा जो है वो क्या हो जाती है? नम। भाई नम का मतलब भीग जाती है, वर्षा के दिनों में मॉइस्चर ज्यादा हो जाता है, तो नम हवा, भाई मॉइस्चर ज्यादा हो गया, ह्यूमिडिटी ज्यादा हो गई। मैंने क्या कहा था, ध्वनि की चाल किस पर निर्भर करती है? आर्द्रता। तो जब बारिश हो रही है तो आर्द्रता क्या हो गई है बेटा? ज्यादा। तो आर्द्रता ज्यादा हो गई है तो ध्वनि कैसी चलेगी? तेज चलेगी। कहा था पहले ही, टेलीग्राम चैनल का नाम लिख लो, पीडीएफ मिलेगी उसी पर, rankers gurukul ऑफिशियल टेलीग्राम, ठीक है। ह्यूमिडिटी ज्यादा हो जाएगी ना, बारिश होगी तो ह्यूमिडिटी ज्यादा होगी तो Sound की स्पीड क्या होगी? ज्यादा फास्ट होगी, तेज होगी, याद रखेंगे बेटा। चलो अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर आप लोग मुझे बताना बेटा कि क्वेश्चन 23 का आंसर क्या होगा। और ये दोनों होमवर्क के क्वेश्चन है, ये 23वां एक न्यूमेरिकल कब पढ़ेंगे इस क्वेश्चन को? कल की क्लास के अंदर ये सवाल पढ़ेंगे। 23वां सवाल होमवर्क है, मैं नहीं बताऊंगा, आप खुद देना। और एक सवाल और बेटा, 23वां सवाल तो है ही, चौथा सवाल जो है वो क्या है आपका, ये याद रखना। चौथा क्वेश्चन जो है हमारा ये है, इसका आंसर बेटा आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन नंबर ये है आपका 24, इसका भी आंसर आपको होमवर्क में देना है। ये दो सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं बेटा, सच में इन दोनों का आंसर मुझे होमवर्क में चाहिए। हाथ जोड़ के आपसे एक बात कहता हूं कि आप लोग पढ़ना तो सिर्फ यही पढ़ना, मैं ये या तो प्यार समझ लो या एक ऑर्डर समझ लो कि 21 दिन के अंदर कल को हमारा कौन सा टॉपिक होगा। आज हमने Sound चैप्टर पढ़ा, न्यूमेरिकल भी किए, आपको होमवर्क भी दे रहा हूं। कल को हमारा जो टॉपिक होगा वो क्या होगा बेटा, याद रखो। आज इस पर कट्टा मार दो, आज के बाद इसको कभी नहीं पढ़ेंगे, आज के बाद कभी नहीं पढ़ेंगे, कट्टा लगा दो इसके ऊपर। अब कल को जो टॉपिक होगा वो क्या होगा? इलेक्ट्रिसिटी। कल को जो टॉपिक होगा वो क्या होगा? इलेक्ट्रिसिटी। इवेंट आज लग जाएगा। क्लास का टाइम नोट कर लो, 10 बजे से लेकर 11 बजे तक तूफान मचा देंगे सर जी। सेकंड डे होगा कल को हमारा, क्या हर बच्चा लिखेगा कमेंट बॉक्स में और प्रॉमिस करेगा सर कल को भी मैं आऊंगा, ठीक है, कल को भी मैं आऊंगा सर जी, इलेक्ट्रिसिटी पढ़ूंगा और ऐसे ही धुआं मचाएंगे। और हर संडे एक और वादा करता हूं, मैराथन भी लूंगा, हर संडे मैराथन भी लूंगा रेलवे के लिए स्पेशल, ठीक है, याद रखना कल का ये टॉपिक होगा हमारा। और जो बच्चे पेड बैच की पूछ रहे थे सर पेड बैच क्या है साइंस का, तो भाई देखो 7 तारीख से ये हमारी क्लास चल रही है। इस बैच के अंदर साइंस स्पेशल है रेलवे, ये आपको 7 तारीख से लगातार इसके अंदर क्लासेस चल रही हैं। आप लोगों को अगर पेड बैच ही लेना है आरपीएफ के लिए, चाहे किसी एएलपी है, आरपीएफ है, आपका एनटीपीसी ग्रुप डी, किसी के भी लिए अगर ये पेड बैच लेना है तो 7 तारीख से लगातार इसके अंदर क्लास चल रही है, आप लोग इसको ज्वाइन कर लो। पूरा का पूरा बिल्कुल डिटेल में थ्योरी, कंप्लीट थ्योरी, आपका मॉक टेस्ट, प्रैक्टिस क्वेश्चंस, आपका जितने भी सवाल बन सकते हैं सब कुछ एप्लीकेशन पर आपको यहां पर करवाया जाएगा। कल मिलता हूं एक नए टॉपिक के साथ। कल हमारा दूसरा दिन होगा 21 दिन 21 मैराथन का। मेरे प्यारे बच्चों याद रखना, टॉपिक का नाम याद रखना इलेक्ट्रिसिटी, और होमवर्क के 2 प्रश्न आपसे पूछे हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर जवाब देना। Thank you, love you all, take care, bye bye.